Hello everyone, welcome to Let's Learn It. तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे स्टोरी Mabel की by Somerset Maugham from the BA semester three compulsory English. तो सबसे पहले हम बात करेंगे ऑथर के बारे में। इस स्टोरी के ऑथर है Somerset Maugham, जिनका जन्म हुआ था 1874 में एंड इनकी डेथ हुई थी 1965 में। Somerset Maugham का फुल नेम है William Somerset Maugham. इन्होंने अपनी डिग्रीज जो है वो मेडिसिन में ली थी। वो एज अ फिजिशियन क्वालिफाइड हुए थे, लेकिन इस फील्ड में उन्होंने काम नहीं किया। उनको लिटरेचर में बड़ा इंटरेस्ट था, इसीलिए वो फुल टाइम राइटर बन जाते हैं। एंड इनकी फर्स्ट नॉवल थी लीजा ऑफ लैम्बेथ। तो सबसे पहले इस स्टोरी की स्टोरी लाइन को समझने से पहले हम इस स्टोरी के स्ट्रक्चर को समझेंगे। तो यहाँ पे इस स्टोरी के स्ट्रक्चर को हम इसीलिए इम्पोर्टेंस दे रहे हैं क्योंकि ये जो स्टोरी है Mabel, वो एक फ्रेम नैरेटिव है, फ्रेम स्टोरी है, means story with in story है, मीन्स एक स्टोरी के अंदर और एक स्टोरी है। तो इस स्टोरी का आप स्ट्रक्चर समझ लेंगे तो इस स्टोरी को डिटेल में समझने में आपको आसानी रहेगी, आप आसानी से ये ओवरऑल जो स्टोरी है वो डिटेल में समझ पाएंगे। तो सबसे पहले फर्स्ट स्टोरी है वो है ऑथर की स्टोरी, यानी कि हमारे नैरेटर की स्टोरी। इस स्टोरी के जो ऑथर है वो ही स्टोरी के नैरेटर है। तो ये जो स्टोरी है, फर्स्ट स्टोरी है, वो इनकम्प्लीट मानी जाती है क्योंकि इस स्टोरी का कोई पर्टिकुलर एंड नहीं दिखाया जाता इस स्टोरी में। एंड सेकेंड स्टोरी है वो है George एंड Mabel की, और इस स्टोरी को कंप्लीट माना जाता है क्योंकि इस स्टोरी का पर्टिकुलर एंड दिखाया जाता है स्टोरी के एंड में। और ये जो स्टोरी है George एंड Mabel की, वो सेक्रेटरी, जो क्लब का सेक्रेटरी होता है वो बताता है, वो क्लब का सेक्रेटरी इस स्टोरी को बताता है हमारे नैरेटर को, और ये स्टोरी हम तक यानी कि ऑडियंस तक, रीडर्स तक पहुंचती है किसके थ्रू, तो कि ऑथर के थ्रू, नैरेटर के through. Means George and Mabel की जो स्टोरी होती है वो क्लब का सेक्रेटरी बताता है हमारे नैरेटर को, एंड हमारा नैरेटर इस स्टोरी के ऑथर हम तक ये स्टोरी पहुंचाते हैं। तो सबसे पहले हम इस स्टोरी को शॉर्ट में समझ लेते हैं, मीन्स एक दो मिनट में इस ओवरऑल स्टोरी को समझ लेते हैं कि ओवरऑल ये स्टोरी है क्या, इसकी स्टोरी लाइन समझ लेते हैं बहुत शॉर्ट में। तो I hope आप इस स्टोरी को शॉर्ट में समझ के यहाँ से नहीं चले जाएंगे एंड आप इस स्टोरी को डिटेल में समझने के लिए इंटरेस्टेड होगे एंड वीडियो के एंड तक रुकेंगे। तो जब स्टोरी की शुरुआत होती है तब हमारे ऑथर यानी कि इस स्टोरी के नैरेटर जो है वो बर्मा में पैगन में होते हैं। फिर वो पैगन से मांडले जाने के लिए निकल पड़ते हैं। तो जाते हुए रास्ते में एक क्लब में रुकते हैं, वहाँ पे वो बैठते हैं, थोड़ी सी ड्रिंक लेते हैं, किसी से बात भी करते हैं। उतने में एक सेक्रेटरी आता है और वो सेक्रेटरी एक दूसरे इंसान से बात करता है जिसका नाम होता है George. तो George को वो सेक्रेटरी उसकी वाइफ के बारे में पूछता है और George कुछ सवालों का जवाब देता है, थोड़ा सा हंस देता है। तो यहाँ पे नैरेटर जो है वो ऑब्जर्व करते हैं कि जो इंसान हंस रहा है George, वो सच में नहीं हंस रहा, मीन्स उसके पीछे कोई उदासी छिपी हुई है।
तो George वहाँ से फिर चला जाता है। तो यहाँ पे जो सेक्रेटरी है वो हमारे नैरेटर को Mabel एंड George की स्टोरी बताता है कि कैसे George एंड Mabel जो है वो छः महीने में शादी करने वाले थे, लेकिन कुछ रीजंस की वजह से उनकी शादी जो हो पोस्टपोन हो जाती है और उसी तरह से फिर सात साल लग जाते हैं। तो अब George जो है वो Mabel से शादी करना नहीं चाहता और वो Mabel से भाग रहा है। Mabel से पीछा छुड़वाने के लिए George अलग अलग एशियन कंट्रीज़ में जाता है, बट आखिर में George को खुद को Mabel के सामने सरेंडर करना पड़ता है and end of the story दोनों की शादी होती है। तो ये है ओवरऑल स्टोरी जो मैंने आपको शॉर्ट में बताई है, लेकिन अब हम इस स्टोरी को विस्तार से जानेंगे, पूरा डिटेल में पढ़ेंगे। तो जब स्टोरी की शुरुआत होती है तब इस स्टोरी के जो नैरेटर है वो बर्मा में पैगन में होते हैं। तो जब वो पैगन में होते हैं तो फिर वो वहाँ से पैगन से मांडले जाने के लिए निकलते हैं शिप के थ्रू। फिर वो शिप में बैठ के मांडले के लिए निकल जाते हैं। तो जब शिप जो है अपनी डेस्टिनी मांडले तक पहुँचे उससे पहले वो बीच में रुकती है। मीन्स एक जो विलेज था उसके जो उसके पास एक रिवर साइड था, वहाँ पे नाइट स्टे करती है, वहाँ पे रुकती है। तो जब वहाँ पे शिप रुकती है तो ये ऑथर जो है, नैरेटर जो है, वो सोचते हैं कि अभी मैं फ्री हूँ तो क्यों ना मैं किनारे तक हो आऊँ। तो इस तरह से जब नैरेटर अपना मन बना लेते हैं किनारे पे जाने का, तब शिप का जो कप्तान होता है वो नैरेटर को बताता है कि यहीं पास में एक क्लब है जहाँ पे आप जा सकते हो, और इस क्लब पे जो शिप के जो अनजान मुसाफिर होते हैं आते जाते रहते हैं, और वहाँ का जो सेक्रेटरी है, क्लब का सेक्रेटरी, वो भी बहुत अच्छा इंसान है। वहाँ पे शायद आपको कार्ड्स गेम खेलने को भी मिल सकता है। तो फिर नैरेटर सोचते हैं कि वैसे भी मैं फ्री हूँ, वैसे भी मेरे पास कुछ काम नहीं है करने को, तो क्यों ना मैं क्लब हो आऊँ। फिर वो एक कार्ट में बैठ जाते हैं, कार्ट जो एक तरह का व्हीकल होता है उसमें बैठ के वो क्लब जाते हैं। तो जैसे ही नैरेटर क्लब पहुंचते हैं, वहाँ क्लब के बाहर एक आदमी बैठा होता है। तो जैसे ही नैरेटर थोड़ा सा चल के आगे जाते हैं, वो आदमी नैरेटर का welcome करता है और उनसे पूछता है कि आप किस तरह का ड्रिंक लेना पसंद करेंगे। उसने ऐसा नहीं सोचा बिल्कुल भी कि शायद नैरेटर किसी भी तरह का ड्रिंक लेना ना पसंद करे, लेकिन उसने सीधा ही पूछा कि आप किस तरह का ड्रिंक लेना पसंद करेंगे। फिर नैरेटर जो है उसमें से एक ड्रिंक लेते हैं और फिर वहाँ पे बैठते हैं। वो आदमी टॉल एंड थीन था एंड नैरेटर को शायद इस आदमी का नाम भी ना पता चलता, लेकिन ये दोनों जब बात कर रहे होते हैं वो आदमी एंड नैरेटर, तब वहाँ पे एक तीसरा इंसान आता है और वो बोलता है कि वो सेक्रेटरी है। नैरेटर से बोलता है कि वो सेक्रेटरी है। फिर सेक्रेटरी जो है इस आदमी को मेरे दोस्त George कह के बुलाता है और उससे बात करता है। तब नैरेटर को पता चलता है कि इस आदमी का नाम George है। फिर सेक्रेटरी George से बात करता है, उससे पूछता है कि तुम्हारी कोई बात हुई तुम्हारी वाइफ से, कोई खबर आई वहाँ से? George बताता है कि हाँ, आज एक लेटर आया था, वो बहुत अच्छी है और अच्छा टाइम स्पेंड कर रही है। सेक्रेटरी पूछता है कि तो क्या उसने तुमसे बोला कि चिंता मत करना? ये बात सुन के George जो है वो थोड़ा सा हल्का सा हंसता है, बट यहाँ पे नैरेटर जो है वो कुछ अलग ही नोटिस करते हैं। उनको George की इस हंसी के पीछे एक दर्द की आवाज़ सुनाई देती है। George बताता है कि हाँ, उसने बोला, पर बोलना आसान है और ये ऐसा करना मुश्किल है। मुझे पता है उसको छुट्टी चाहिए थी, उसको छुट्टी पे जाना था और मैं खुश हूँ कि उसको वो मिली और वो इंजॉय कर रही है, बट ये मेरे लिए बहुत मुश्किल है। फिर George जो है वो नरेटर की ओर मुड़ता है और बोलता है कि ये पहली बार है जब मैं अपनी वाइफ से अलग हुआ हूँ, अलग रह रहा हूँ इतने दिन से, और उसके बिना मेरी हालत एक गुमनाम भटकते हुए डॉग जैसी हो गई है। नरेटर पूछते हैं George से कि आप लोगों की शादी को कितना टाइम हुआ है? George बताता है कि फाइव मिनट्स, पाँच मिनट हुए हैं, पाँच मिनट हुए हमारी शादी को। इस बात पे सेक्रेटरी जो है वो हंसता है और बोलता है कि मूर्ख मत बनो George, तुम्हारी शादी को आठ साल हुए हैं। थोड़ी देर बात हुई, उसके बाद George अपनी घड़ी की ओर देखता है और बोलता है कि मुझे अब जाना चाहिए और जाके कपड़े बदलने चाहिए डिनर के लिए, और वो वहां से चला जाता है। सेक्रेटरी George को जाते हुए रात के अंधेरे में अदृश्य होते हुए देखता है एक स्माइल के साथ, और वो स्माइल नैरेटर नोटिस करते हैं। वो स्माइल अनकाइंड थी, मर्सीलेस थी, ऐसी स्माइल जिसमें दया जैसा कुछ दिखाई नहीं दिया। सेक्रेटरी नैरेटर को कहता है कि हम सब उससे बात करते हैं जितना ज़्यादा हो सके, वो अभी अकेला है, वो बहुत नाखुश है जब से उसकी वाइफ घर गई है, और उसकी वाइफ के लिए इस बात को जानना बहुत आनंददायक होगा कि उसका जो हस्बैंड है उससे बहुत प्यार करता है। Mabel एक असाधारण स्त्री है। फिर सेक्रेटरी एक वेटर को बुलाता है एंड और ज़्यादा ड्रिंक्स ऑर्डर करता है। फिर वो एक चेयर लेता है, उस पर बैठ जाता है एंड सिगरेट जलाता है और नैरेटर को George एंड Mabel की कहानी बताता है। तो जैसे कि हमने पहले पढ़ा था कि ये जो शॉर्ट स्टोरी है Mabel, वो एक फ्रेम नैरेटिव है, स्टोरी विद इन स्टोरी है, मीन्स स्टोरी के अंदर एक दूसरी स्टोरी है। तो इस स्टोरी में पहली स्टोरी है नैरेटर की और दूसरी स्टोरी है George एंड Mabel की। तो इस स्टोरी की शुरुआत से लेके अब तक जो हमने डिस्कस किया वो फर्स्ट स्टोरी थी, यानी कि नैरेटर के खुद की स्टोरी थी। और अब जो स्टार्ट होगी वो दूसरी स्टोरी है, स्टोरी विद इन स्टोरी, George and Mabel की, जो सेक्रेटरी नैरेटर को बताता है एंड नैरेटर हमें। तो George जब इंग्लैंड में होता है छुट्टी पे, तब वो Mabel को शादी के लिए पूछता है और Mabel जो है वो हाँ बोलती है। जब Mabel बर्मा वापस आती है तब सारे अरेंजमेंट किए जाते हैं और छः महीने में George के साथ ज्वाइन करना होता है, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता। एक के बाद एक मुश्किलें आती जाती है। पहले Mabel के फादर की डेथ हो जाती है, उसके बाद कंट्री में वॉर शुरू हो जाती है और George को ऐसी जगह भेज दिया जाता है जो ब्रिटिश वुमन के लिए सही नहीं होती और इसके चलते उनकी शादी की बात जो है वो टल जाती है और इस तरह से सात साल लग जाते हैं उनकी शादी को। और सात साल के बाद शादी की बात फिर से हुई है। George ने सारी तैयारियां कर दी है शादी के लिए और ये शादी उस दिन होने वाली है जिस दिन Mabel जो है वहाँ पहुँचेगी। George जो है वो Mabel से मिलने के लिए रंगून के लिए निकल पड़ता है। जिस सुबह शिप आने वाली है उसी सुबह वो मोटर कार लेता है और उसको मिलने के लिए वहाँ से निकलता है। फिर अचानक क्या हुआ कि वो डर जाता है। उसने सात साल से Mabel को देखा नहीं था, वो भूल गया था कि वो कैसी दिखती है। Mabel George के लिए पूरी तरह से अजनबी बन गई थी। George ये सब सोच के रियलाइज़ करके बहुत डर जाता है, उसके पैर कांपने लगते हैं। वो ये नहीं कर सकता। वो सोचता है कि उसको ये बात जो है वो Mabel को बता देनी चाहिए कि वो ये शादी नहीं कर सकता और इसके लिए वो सॉरी भी फील करता है। बट George फिर से सोचता है कि कैसे कोई आदमी एक लड़की को ऐसे मना कर सकता है, ऐसी चीज़ बोल सकता है जब कोई लड़की सात साल से शादी की उम्मीद कर रही हो और सिक्स थाउजेंड माइल्स तक वो शादी करने के लिए आ रही हो। वो ये भी नहीं कर सकता, ना तो वो Mabel को मना कर सकता है, ना ही उससे शादी कर सकता है। फिर जैसे तैसे George हिम्मत जुटाता है शादी से भागने की। वहाँ पे एक बोट होती है जो सिंगापुर के लिए निकलने वाली होती है। George जल्दी में एक लेटर लिखता है और बिना कुछ सामान लिए उस बोट में चढ़ जाता है और वहाँ से वो निकल जाता है। Mabel को George का एक लेटर मिलता है जिसमें लिखा होता है कि डियर Mabel, मुझे बिजनेस के सिलसिले में अचानक बुला लिया गया है यहाँ से और मुझे पता नहीं है कि मैं कब वापस आऊँगा, इसीलिए समझदारी इसी में होगी कि तुम इंग्लैंड वापस चली जाओ और मेरे सब काम आगे के जो प्लान्स है वो सब अनसर्टेन है, कुछ फिक्स नहीं है, तो मैं कुछ बता नहीं सकता। पर George जब सिंगापुर पहुंचता है तब उसे पता चलता है कि एक टेलीग्राम उसका इंतज़ार कर रहा था जिसमें लिखा था कि बिल्कुल समझ सकती हूँ, चिंता मत करो, लव Mabel. एंड डर George को तुरंत सोचने पे मजबूर करता है और उसको लगता है कि Mabel मेरा पीछा कर रही है। George रंगून के शिपिंग ऑफिस के टच में था और इंक्वायरी करने पर उसे पता चलता है कि शिप के पैसेंजर लिस्ट में Mabel का नाम था और वो शिप जो है सिंगापुर के लिए निकल पड़ी थी और वो कभी भी सिंगापुर पहुँच सकती थी। और George जो है उसके पास एक भी मोमेंट नहीं था गंवाने के लिए, उसको वहाँ से तुरंत निकलना पड़ता है और वो तुरंत बैंकॉक जाने वाली ट्रेन में चढ़ जाता है। बट वो टेंशन में होता है, वो सोचता है कि Mabel के लिए पता लगाना मुश्किल नहीं होगा कि मैं बैंकॉक गया हूँ और उसके लिए बैंकॉक की ट्रेन पकड़ना उतना ही आसान होगा जितना मेरे लिए था। फॉर्चुनेटली बैंकॉक से एक और फ्रेंच शिप थी जो दूसरे दिन साइगोन के लिए निकलने वाली थी, तो वहाँ से George वो शिप ले लेता है और वो सोचता है कि साइगोन उसके लिए सेफ रहेगा। वो सोच भी नहीं सकती कि मैं साइगोन गया होगा और अगर उसने सोच भी लिया तो इस बार वो पक्का समझ जाएगी और वो वापस चली जाएगी। बैंकॉक से साइगोन की मुसाफरी पाँच दिन की थी और ये मुसाफरी बहुत अनकंफर्टेबल थी, बिल्कुल भी आरामदायक नहीं रही। शिप एकदम ओवर क्राउडेड था एंड डर्टी था, पर वो साइगोन पहुंच के बहुत खुश था और फिर वो होटल जाता है। विजिटर बुक में वो अपना नाम साइन करता है और जैसे ही वो अपना नाम साइन करता है उसका उसको एक टेलीग्राम थमा दिया जाता है उसके हाथ में और उस टेलीग्राम में सिर्फ दो वर्ड्स लिखे थे, लव Mabel, और ये दो वर्ड्स काफ़ी थे उसको डरा के, डर के साथ कांपने पे मजबूर करने के लिए। और George तुरंत पूछता है कि हांगकांग के लिए दूसरी बोट कब है। अब उसका Mabel से भागने का इरादा और ज़्यादा सीरियस हो चुका था। वो हांगकांग पहुंचता है पर वहां रहने की हिम्मत नहीं कर पाता, तो फिर वो हांगकांग से मनीला जाता है। मनीला में भी उसको सेफ नहीं लगता, तो वो मनीला से शंघाई जाता है एंड शंघाई में भी उसको डर लगता है, वो शंघाई भी उसको डराने लगता है। जैसे जब भी वो होटल से बाहर निकलता है वो अपने आप को भाग के सीधा Mabel की बाहों में जाता हुआ सोचता है, इस तरह से इमेजिन करता है। George को लगता है कि नहीं, शंघाई भी उसके लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। तो वहाँ से वो योकोहामा जाता है जहाँ पे ग्रैंड होटल पे टेलीग्राम उसका ऑलरेडी इंतज़ार कर रहा होता है, जिसमें लिखा होता है कि सो सॉरी, तुमको मैंने मनीला में मिस कर दिया, लव Mabel. वो तुरंत शिपिंग के बारे में इंक्वायरी करता है और पता लगाता है कि Mabel अभी कहाँ पे है। वो वापस शंघाई चला जाता है और इस बार वो सीधा क्लब जाता है और सामने से टेलीग्राम के लिए पूछता है और George को टेलीग्राम थमा दिया जाता है जिसमें लिखा होता है अराइविंग सून, मीन्स जल्द ही पहुंच रही हूँ, लव Mabel. George सोचता है कि नहीं नहीं, मुझे पकड़ना इतना आसान नहीं है। George के पास उसके अपने प्लान्स थे ऑलरेडी। यांगस्टे जो एक लॉन्ग रिवर है और वो उस वक्त बह रही थी और उस वक्त एक लास्ट शिप थी जो George पकड़ सकता था, जिसमें बैठ के वो जा सकता था, जिसके बाद स्प्रिंग तक वहाँ कोई मुसाफरी नहीं कर सकता था सिवाय के छोटी बोट के द्वारा।
और इस और इस तरह की छोटी बोट में इस तरह की मुसाफरी करना अकेली वुमन के लिए सेफ नहीं था। George हांगको जाता है और वहाँ से जाता है इचांग। इचांग से बोट चेंज करके जाता है चंकिंग, पर वो अब कोई भी किसी भी तरह का रिस्क लेना नहीं चाहता था। वहाँ पे एक जगह थी चैंगटू करके, और वो जगह यहाँ से 400 माइल्स दूर थी और वहाँ पे सिर्फ रोड से ही पहुँचा जा सकता था और रोड जो था वो चोर लुटेरों से भरा हुआ था। तो आदमी वहाँ पे सेफ था, मीन्स के वुमन के कंपैरिजन में आदमी वहाँ पे सेफ रहेगा। तो George वहाँ पे चला जाता है। George चेयर लेता है और बाहर लगा के बैठता है और चाइना की दीवारों को देखना उसके लिए ग्रेट रिलीफ था। सनसेट के वक्त उन दीवारों से आप तिब्बत की बर्फीली पर्वतें देख सकते थे और आखिर में वो यहाँ पे आराम कर सकता था। यहाँ Mabel उसको कभी नहीं ढूंढ पाएगी। और सोने पे सुहागा यहाँ का जो कांसल था वो George का फ्रेंड निकला, तो उसके साथ वो यहाँ पे रुका था। यहाँ पे वो आराम आराम से रह रहा था। इतने टाइम से एशिया में जो भागदौड़ की थी उसकी जो थकान के बाद जो आराम मिला है वो एंजॉय कर रहा था George. और सबसे अच्छी बात उसके लिए ये थी कि वो यहाँ पे सेफ था। और इसी तरह से आराम में एक के बाद एक वीक गुजरता है। एक दिन सुबह सुबह George एंड कांसल बाहर आंगन में थे और कुछ अजीब सी चीज़ें देख रहे थे जो चाइनीज मैन उनके एग्जामिनेशन के लिए लाया था। और उसी वक्त कांसल के घर के बड़े दरवाजे पे जोर से नॉक किया जाता है। डोरमैन उसको खुला छोड़ देता है। चार आदमी के द्वारा एक चेयर लाई जाती है अंदर और नीचे रखी जाती है और Mabel जो है वो बाहर निकलती है और वो एकदम शांत, नीट और फ्रेश दिख रही थी। उसको देख के लग नहीं रहा था कि वो उस रोड से, रोड पे से दो वीक के बाद आई थी। George Mabel को देख के पत्थर की ओर मुड़ जाता है और George जो है एकदम एकदम से निष्क्रिय हो चुका था। Mabel George के पास जाती है और बोलती है, हेलो George, मैं बहुत डर गई थी, मैंने सोचा मैंने तुमको दोबारा मिस कर दिया। और कांपती हुई आवाज़ में George भी बोलता है, हेलो Mabel. George को कुछ समझ नहीं आता कि क्या बोलना है, वो इधर उधर देखने लगता है। उसकी नीली आंखों में स्माइल के साथ Mabel George की ओर देखती है और कहती है कि तुम बिल्कुल नहीं बदले, इंसान सात साल में बहुत बदल सकता है। मैं डर गई थी कि तुम बहुत मोटे हो गए होंगे एंड तुम्हारे सर से हेयर झड़ गए होंगे, मैं बहुत नर्वस थी। एंड अगर इतना सब होने के बावजूद इतने सालों के बाद मैं तुमसे शादी नहीं कर पाती तो बहुत बुरा होता, मुझे बहुत बुरा लगता। फिर Mabel George के फ्रेंड की ओर मुड़ती है और वो पूछते हैं कि आप कांसल हो? वो बोलते हैं हाँ। Mabel बोलती है कि अगर आप कांसल हो तो फिर तो आप हमारी शादी करा सकते हैं, मैं George से शादी करने के लिए रेडी हूँ। और इस तरह से दोनों की शादी हो जाती है एंड इस तरह से स्टोरी का एंड होता है। सो I hope आप सब स्टोरी को अच्छे से समझ गए होंगे एंड ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। So thank you, thank you for being here.